ਮਹਾਵੀਰ ਕ੍ਰਾਂਤੀ ਸੇਵਾ ਸੰਘ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਅਤੇ ਰਾਸ਼ਟਰਵਾਦੀ ਹਿੰਦੂ ਨੇਤਾ ਅਸ਼ੋਕ ਚੱਕਰਵਰਤੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਥੀਆਂ ਵੱਲੋਂ 13 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਸੱਤਿਆ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪ੍ਰਭਾਕਰ ਜੀ ਦੀ 32ਵੀਂ ਜਯੰਤੀ ਸੰਬੰਧੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੰਦੇ ਕਿਹਾ ਕਿ 13 ਮਾਰਚ ਦਿਨ ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ ਸਵੇਰੇ 9 ਵਜੇ ਤੋਂ 1 ਵਜੇ ਤੱਕ ਵਿਸ਼ਾਲ ਖੂਨਦਾਨ ਕੈਂਪ ਲਗਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪਟਿਆਲਾ ਦੇ ਸਰਕਾਰੀ ਰਜਿੰਦਰਾ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਮਾਹਿਰ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੀ ਟੀਮ ਪਹੁੰਚੇਗੀ ਅਤੇ ਸ਼ਾਮ 3 ਤੋਂ 7 ਵਜੇ ਤੱਕ ਕਵੀ ਸੰਮੇਲਨ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾਵੇਗਾ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹਰ ਸਾਲ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੀੜ੍ਹੀ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੜਪੋਤਰੇ ਰਘੁਨਾਥ ਪਾਂਡੇ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਮਹਿਮਾਨ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਸ਼ਿਰਕਤ ਕਰਨਗੇ।
सबसे पहले भारत माता की भारत माता की जयकारा वीर बजरंगी।
जय, जय, हर हर महादेव।
आज हम सभी शहीद सतप्रकाश प्रभाकर जी के शहीदी दिवस के उपलक्ष्य में ये प्रेस वार्ता कर रहे हैं। और सतप्रकाश जी प्रभाकर बाल्यकाल से ही राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़े हुए थे और यहाँ पर नगर कौंसिल के प्रधान भी रहे और एक जुझारू कार्यकर्ता थे। और जब पंजाब में उग्रवाद था, लोग घरों से बाहर नहीं निकलते थे, सुहाग उजाड़े जा रहे थे, बहनों के भाई बिछड़ रहे थे और ऐसा दहशत का माहौल था कि पंजाब के अंदर घरों से जब बाहर निकलते थे तो सोचते थे हमारा बेटा, हमारा भाई कब वापस घर आएगा। ऐसा वो काला दौर पंजाब के अंदर जब चला तो उस समय राष्ट्रीय सुरक्षा समिति का पंजाब में गठन हुआ। सत्य प्रकाश जी प्रभाकर राष्ट्रीय सुरक्षा समिति के उप प्रधान थे पंजाब के, और हर समय उग्रवाद के खिलाफ संघर्ष करते हुए चल रहे थे। 4 मार्च 1990 को chandigarh के अंदर जब उन्हें दहाड़ लगाई तो आतंकवादियों की आंखों में प्रभाकर जी चुभ गए। 16 मार्च की काली शाम को 1990 में दो सिरफिरे नौजवानों ने प्रभाकर जी को हमारे से सदा सदा के लिए छीन लिया। वो ऐसे देशभक्त थे, ऐसे मिट्टी से जुड़े हुए कार्यकर्ता थे, देश और समाज के लिए हर समय तैयार रहते थे।
प्रभाकर जी का शहीदी दिवस हम लोग हर साल मनाते हैं। जो कौम, जो बरादरी, जो देश अपने शहीदों को, अपने क्रांतिकारियों को भूल जाती है, वो कौम और देश नष्ट हो जाते हैं। हमारे राजपुरा के लोग प्रभाकर जी का हर साल शहीदी दिवस मनाते हैं और उस दिन यज्ञ हवन करते हैं और श्रद्धांजलि समारोह करते हैं। उस दिन रक्तदान शिविर लगाते हैं और देशभक्ति के गीत बोले जाते हैं। हम आने वाली पीढ़ी को उनके अंदर नेशनलिटी कैसे आए, देशभक्ति कैसे आए, उसके लिए हम कार्यक्रम करते रहते हैं। प्रभाकर जी गरीब हो या अमीर, हर व्यक्ति के साथ चल पड़ते थे। उसका कोई भी काम हो, हर समय तटस्थ रहते थे। प्रभाकर जी का ये जो टाली वाला चौक है, जिसको पहले टाली वाला चौक कहते थे, सरकार ने सभी के कहने पर, नगर निवासियों के कहने पर उसका नाम शहीद प्रभाकर चौक रखा। आज उनका वहाँ पर स्टैचू बना हुआ है। तो हम आज इसलिए प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कि अभी 13 तारीख जो रविवार आना है, उस दिन एक बहुत बड़ा कार्यक्रम रखा है। इसलिए हम आप सबको यहाँ पर बुलाया है आपसे बेनती करने के लिए कि आप शहीदी समारोह के बारे में सारे समाज तक ये बात पहुँचाएँ। 13 मार्च रविवार को सुबह 9 बजे से 1 बजे तक रक्तदान शिविर होगा और 3 बजे से 7 बजे तक कवि सम्मेलन होगा। जो कवि वीर रस के कवि हैं, जो हमारे अंदर देशभक्ति की भावना पैदा करते हैं, ऐसे कवि राजपुरा की धरती पर आएंगे। और उसके साथ महान क्रांतिकारी मंगल पांडे, जो 1857 के क्रांतिकारी हैं, उनकी चौथी पीढ़ी, उनके परपोत्र रघुनाथ जी, वो राजपुरा की पावन धरती पर पहुंच रहे हैं। पहले भी हम शहीद आजम भगत सिंह के परिवार से भी एक बार कार्यक्रम में आए थे। आज से 2 साल पहले महान क्रांतिकारी चंद्रशेखर आज़ाद के भतीजे सुजीत आज़ाद भी हमारे कार्यक्रम में राजपुरा की धरती पर आ चुके हैं। हम ये महावीर क्रांति सेवा संघ के कार्यकर्ता, हमने ये सोचा है कि देश में जहां भी संपर्क हमारा होगा, उन क्रांतिकारियों के परिवार से, उनके वंशज राजपुरा में बुलाकर राजपुरा की पावन धरती को पवित्र भी करेंगे और जो हमारी जनरेशन है उनको पता लगे कि हमारे क्रांतिकारी देश के लिए क्या कर गए। सरकार के रिकॉर्ड के अंदर 7,32,000 क्रांतिकारियों के नाम दर्ज हैं। इससे भी ज़्यादा क्रांतिकारियों ने देश के लिए जान दी और जैसे उन्होंने जान दी, और हम समाज को ये बताएंगे कि हम जो आज़ाद हैं, हमें जो वोट डालने का अधिकार मिला है, हमें जो आज़ादी मिली है, वो चरखे से नहीं मिली। हमने सुना है, लोग कहते हैं दे दी आज़ादी बिना खड़क बिना ढाल, साबरमती के संत तूने कर दिया कमाल। अगर चरखे से आज़ादी मिलती होती तो यूक्रेन में चरखों का जहाज भेज देते। आज यूक्रेन का क्या हाल है आप सभी देख रहे हैं। इसलिए जो कौम, जो देश अपने क्रांतिकारियों को याद रखता है वो देश कभी गुलाम नहीं हो सकता। हम देश में यही भावना पैदा करना चाहते हैं। और ये जो 13 मार्च है, मैं जहाँ तक भी मेरी आवाज़ जाएगी, मैं सभी से प्रार्थना करूँगा यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आएँ और अपनी देशभक्ति को जागृत करें और समाज को जगाएं। जय भारत, जय हिंदुस्तान।
ਚੱਕਰਵਰਤੀ ਜੀ, ਇੱਕ ਕੁਝ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੇ ਸਿਮਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਿਆਨ ਆਇਆ ਸੀ ਕਿ ਯੂਕਰੇਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਉੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿ ਕੇ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਨ। ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਵਾਜਬ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਇੰਡੀਅਨ ਬੱਚੇ ਨੇ?
देखो जी, आज हमारा जो देश है, हमारा जो तिरंगा है, उसकी वैल्यू ये विद्यार्थियों को पता लगी है। भारत के पासपोर्ट की क्या वैल्यू है ये उनको पता लगी है। घर बैठ के बात करना अलग बात है, जब तक आप अपने जीवन में नहीं उतारते। क्या मान साहब अपने बच्चे को वहाँ पर भेजेंगे? क्या मान साहब वहीं जाएंगे? अब वहाँ पर वीजे की ज़रूरत नहीं है, क्या वो जाएंगे? मैं आपके माध्यम से उनसे बात पहुँचाना चाहता हूँ, क्या वो जाएंगे? उनसे पूछिए। जब हमारा देश है, हम तो कहते हैं अपने देश में काम करो, वहाँ पर गए हैं तो सुरक्षित लाना भारत का काम है। और जैसे भारत लाया है, क्या आप बताइए पूरी दुनिया के अंदर ऐसा कोई देश है जो बच्चों को ऐसे बचा बचा के ले आ रहा है? भारत सरकार का मैं धन्यवाद करता हूँ जिन्होंने अपने मंत्री वहाँ पर ज़मीन पर उतार दिए और एक एक बच्चे को सुरक्षित ला रहे हैं।
ਕਿੰਨੇ ਵਜੇ ਤੋਂ ਕਿੰਨੇ ਵਜੇ ਤੱਕ? ਹਾਂਜੀ ਸਰ।
13 मार्च रविवार को आर्या समाज मंदिर राजपुरा टाउन में शहीदी समारोह मनाया जाएगा, जिसमें सवेरे 9 बजे से 1 बजे तक रक्तदान शिविर होगा और 3 बजे से 7 बजे तक कवि सम्मेलन होगा, जिसमें वीर रस के कवि आएंगे। उसमें 3 कवि ऐसे हैं जो हमारी बहौलपुर बरादरी से हैं और 3 कवि ऐसे हैं जो जी news पे आते हैं।
जो जी news पे आते हैं उनका नाम है कमल आगने, शिखा और दविंदर आग।
ਕਵੀਆਂ ਦਾ ਮੇਨ ਮੁੱਦਾ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? ਕੀ ਚੱਕਣਗੇ? ਇਹ ਦੇਸ਼ ਭਗਤੀ ਦੇ ਕਰਨਗੇ ਜਾਂ ਹੋਰ ਸਾਰੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਕਵੀ ਕਵਿਤਾਵਾਂ ਸੁਣਾਉਣਗੇ?
ओनली देशभक्ति के, जिससे जो जनरेशन है उसके अंदर देशभक्ति का भावना कैसा पैदा हो। आप सोचते होंगे, कई बार देखते होंगे, जब 15 अगस्त या 26 जनवरी आती है उस समय देशभक्ति गीत चलते हैं, बाकी समय नहीं चलते। जब हम देशभक्ति गीत सुनते हैं हमारे शरीर के अंदर खून का दौरा करता है, हमारा खून गर्म हो जाता है। ऐसे ही देशभक्ति की भावना एक मिसाल, एक आग, एक चिंगारी राजपुरा में जलाना चाहते हैं।
ਮੁੱਖ ਮਹਿਮਾਨ ਕੌਣ ਹੋਏਗਾ ਜੀ?
हमारे जो मुख्य मेहमान हैं महान क्रांतिकारी मंगल पांडे, 1857 के क्रांतिकारी, उनके परपोत्र चौथी पीढ़ी रघुनाथ जी आएंगे।
ਤੇ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਸਰ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਵਿੱਚ ਉਤਸ਼ਾਹ, ਦੇਸ਼ ਭਗਤੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਤਸ਼ਾਹ ਵਧੇਗਾ?
देखो जी, मेरा व्यक्तिगत तजर्बा है, जैसे माहौल में रहते हैं वैसा माहौल बन जाता है। आप पिक्चरों की बातें करेंगे तो वही ध्यान आएगा, आप धार्मिक बातें करेंगे वही ध्यान आएगा। अगर देशभक्ति की बात करेंगे तो ज़रूर अंदर ज्वाला भड़केगी, ज़रूर देश का ध्यान आएगा। हम वो लोग हैं जो भारत की मिट्टी से प्यार करते हैं, इसलिए हम वही बातें करते हैं।
ਅਸ਼ੋਕ ਜੀ, ਪ੍ਰਭਾਕਰ ਜੀ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹੋ ਸ਼ਹੀਦੀ ਦਿਵਸ, ਤੇ ਪ੍ਰਭਾਕਰ ਜੀ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਚੋਂ ਕੌਣ ਕੌਣ ਆ ਰਹੇ ਨੇ?
प्रभाकर जी का जब से हम शहीदी दिवस मनाते हैं, पहले उनकी धर्मपत्नी माता संतोष जी आते थे, अब वो संतोष जी इस दुनिया में नहीं रही। अब उनका बेटा विजय प्रभाकर और उनकी धर्मपत्नी और बच्चे हर कार्यक्रम में आते हैं।
ਠੀਕ ਹੈ।
अब उपलब्ध है 1100 प्लस डिजिटल केबल नेटवर्क पर and Android based DTH smart setup box, सभी OTT platform 24 घंटे लाइव देखिए हमारे सोशल मीडिया पेजेस पर।